इतनी आसानी से नहीं रुकेगी मालती देवी, उठाना होगा अनुपमा को ये बड़ा कदम। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Hungry Spirits में। Hungry Spirits देख रहे सारे दर्शकों का मैं अंजू शर्मा दिल से स्वागत करती हूँ। मालती देवी अपनी नीचता की हर सीमा पार करती जा रही है दोस्तों। अनुपमा की ममता पे प्रहार करना मतलब उसके बच्चों पे प्रहार करना, और बच्चों के साथ गलत करना कितना गलत होता है यह हम सब जानते हैं। बच्चे जिन्होंने कोई गुनाह नहीं किया है, बच्चे जिन्होंने कोई अपराध नहीं किया है, उनको यूज करना, उनको मोहरा बनाना बहुत बड़ा गुनाह है दोस्तों। और खास करके आज जो छोटी के साथ किया है मालती देवी ने, जिसको अनुपमा ने बीच में ही रोक दिया, तो ये बड़ा गुनाह मालती देवी करती ही जा रही है। इसीलिए अनुपमा को अब एक ऐसा तरीका अपनाना पड़ेगा जिससे मालती देवी को हमेशा के लिए रोक लगा दे, आईना दिखा दे मालती देवी को। चलिए चर्चा करते हैं। पहले वही निवेदन, जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है कर लीजिए, साथ में दोस्तों बेल आइकॉन दबाइएगा ताकि आपको हमारे वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दुनिया में कहीं भी किसी भी कोने में आप जाओ, कभी भी इस चीज को माफ नहीं किया जाता है कि आप किसी इनोसेंट के साथ गुनाह करो, उसका नुकसान पहुंचाओ। मालती देवी जिसकी अपनी ईगो इतनी हर्ट हो चुकी है कि उसने अपना हर दर्जा भुला दिया है। सही कहा vanraj शाह ने कि आप तो नजरों से ही गिर गई हैं। जिस मालती देवी की चर्चा पूरी दुनिया में थी, गुरुकुल मालती देवी बड़ा नाम, उस मालती देवी का ये चेहरा देख के तो सच में गुस्सा भी आता है और दुख भी होता है, क्योंकि जिसके अंदर इतनी कला भरी हो उसके अंदर एक और कलेश भरा हुआ है जिसको वो अब दिखा रही है। एक छोटी बच्ची कितना बड़ा गुनाह कर रही, मेरे को तो बोलते हुए भी शर्म आ रही है। एक छोटी सी बच्ची जिसकी मां, उसकी बायोलॉजिकल मदर मर चुकी है, उसको दूसरी मदर से यानी कि मम्मी से, अनुपमा से उसको प्यार है, उससे उसको वो ममता मिल रही है, मगर मालती देवी अनुपमा को ठेस पहुंचाने के लिए उस छोटे से बच्चे की ममता, उसके अंदर का प्यार उसकी मम्मी के प्रति छीनना चाहती है, उसके दिल में नफरत भरना चाहती है। सही समय पे पहुंच गई अनुपमा, नहीं तो मालती देवी ने जो करना था वो कर देना था। ये मालती देवी ही कर सकती थी। अगर मैं दूसरे तरीके से बोलूं, जो अपने बच्चे के लिए ममता नहीं दिखा पाई वो दूसरों के बच्चों के लिए क्या ममता दिखाएगी। और यही चीज दोस्तों अनुपमा के लिए बड़ा सॉल्यूशन बनेगी मालती देवी के खिलाफ। जो मैंने कहा कि अनुपमा को अब कोई बड़ा कदम उठाना पड़ेगा, और ये बड़ा कदम यही है जब उसी का बेटा उसके सामने आके उसको कहेगा कि तू तो मां कहलाने के लायक नहीं है, जो कि अनुज है, तब इसको पता चलेगा मालती देवी को कि जब मुंह पे बच्चे ऐसा बोलते हैं तो कैसा फील होता है। क्योंकि ऐसा तो हो नहीं सकता कि ममता बिल्कुल ही मर गई हो, कहीं एक पर्सन कहीं थोड़ी सी जिंदा तो है, इसीलिए तो बदले लेती फिर रही है, इसलिए तो किसी की भी ममता के ऊपर सवाल उठाती है, इसीलिए तो अनुपमा से नफरत करती है, क्योंकि अपना गिल्ट छुपाने के लिए 10 गलतियां करती जा रही है। नकुल भी कहां सगा होगा इसका, नकुल को भी स्लेव की तरह ही यूज कर रही है बेटा बेटा कह के, जैसे अनुपमा को यूज करना चाहती थी। आज जो किया है मालती देवी ने, सच में अनुपमा का जवाब यही बनता था जो अनुपमा ने दिया। अनुपमा के हाथ की मजबूती को आज मालती देवी ने महसूस कर लिया है, मगर वो दोस्तों रुकेगी नहीं, मैं ये बोल रही हूं। vanraj का उसको धमकी देना, अनुपमा का ये एटीट्यूड मालती देवी का देखना, मालती देवी इसके बाद और ज्यादा प्रहार करेगी, मगर अब अनुपमा तैयार है उसके प्रहार के लिए और अपने वार के लिए भी। पहले तो वो रोकेगी सारे प्रहार, मगर फिर जो मैंने आपको कहा है वही उसी की दवाई उसी को खिलाएगी। तो मालती देवी को रोकने का यही एक तरीका है जो अनुपमा के तरीके होते हैं। वैसे तो बहुत सारे तरीके होते हैं, अगर नॉर्मल पर्सन किसी को रोकना चाहे तो बहुत सारे तरीके होते हैं, मगर अनुपमा का तरीका यही है कि मालती देवी को उसकी ममता की याद दिलाए, उसके बेटे की, उसकी सारी जो फ्लैशबैक है उसके सामने लाके खड़ा कर दे कि आप इसलिए अंदर से टूटी हुई है तब आप ये सब कर रही हैं, आपको अपनी ममता मिल जाएगी तो आप मेरी ममता को ठेस पहुंचाने से रुक जाएंगी। और यही एक तरीका मुझे समझ में आ रहा है इन सब करैक्टर्स को समझने के बाद। बाकी देखते हैं, क्योंकि इन दोनों की टक्कर तो लंबी चलने वाली है ही, और उसमें जो बाकी मसाला है वो मिलने वाला है, मगर अंतिम हल यही दिखाई दे रहा है। क्या कहते हो आप इसके बारे में, कमेंट कीजिएगा। देखते रहिए channel Hungry Spirits. Thank you so much.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.